नमस्कार, Kisan Samachar में आपका स्वागत है। मैं हूं नदीम अंसारी। शुरुआत करते हैं हेडलाइंस के साथ। पीएम मोदी ने एक बार फिर दोहराया कि आज के समय में मोटे अनाजों को प्रोत्साहित किया जाना है अहम। भारत की पहल पर संयुक्त राष्ट्र ने वर्ष दो हज़ार तेईस को इंटरनेशनल ईयर्स ऑफ मिलेट्स किया घोषित। पीएम ने कहा, मिलेट्स पर फोकस से देश को मिलेगा पौष्टिक अन्न और बढ़ेगी किसानों की आय। प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने वीडियो कॉन्फ्रेंसिंग के जरिए जन औषधि दिवस समारोह को किया संबोधित। शिलोंग में सात हजार पांच सौवां जन औषधि केंद्र राष्ट्र को समर्पित। प्रधानमंत्री ने कहा, सरकार घर घर तक स्वास्थ्य सेवाएं उपलब्ध कराने को संकल्पित। ट्यूलिप के दीवानों के लिए कश्मीर से अच्छी खबर, बहुत जल्द खुल रहा है जम्मू कश्मीर का ट्यूलिप गार्डन। ट्यूलिप गार्डन में तेजी से चल रही हैं तैयारियां। पर्यटकों को लुभाने के लिए ट्यूलिप गार्डन में खिलेंगे पंद्रह लाख ट्यूलिप और अन्य फूल। खरीफ विपणन सीजन में एम एस पी पर खरीदी जारी। धान की खरीद में पिछले वर्ष की खरीद के मुकाबले चौदह दशमलव पांच दो फीसद की हुई वृद्धि। मौजूदा खरीफ विपणन सत्र में अब तक खरीदा गया छह सौ सत्तर दशमलव चार चार लाख मीट्रिक टन से अधिक धान। और भारतीय मौसम विज्ञान विभाग द्वारा जारी हुआ मार्च दो हज़ार इक्कीस के लिए मौसम का पूर्वानुमान। मार्च के दौरान देश के कई प्रदेशों में अच्छी बारिश या बर्फबारी होने की संभावना। साथ ही देश के कई हिस्सों में सामान्य से कम या सामान्य बारिश होने का अनुमान। और Kisan Samachar में हेडलाइंस के बाद आइए अब देखते हैं खबरों को विस्तार से। प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने जन औषधि दिवस के मौके पर वीडियो कॉन्फ्रेंसिंग के जरिए जन औषधि दिवस समारोह को संबोधित किया। इसके साथ ही पीएम मोदी ने North Eastern Indira Gandhi Regional Institute of Health and Medical Sciences Shillong में साढ़े सात हजारवें जन औषधि केंद्र का उद्घाटन किया। इसके साथ ही उन्होंने प्रधानमंत्री भारतीय जनौषधि परियोजना के लाभार्थियों से भी बातचीत की। इस मौके पर हितधारकों को उनके अच्छे कार्यों के लिए सम्मानित भी किया गया। पीएम मोदी ने कहा कि आज दूरदर्शन के माध्यम से इस योजना के बारे में पूरा देश जानकारी ले रहा है। उन्होंने अहमदाबाद के राजू से कहा कि दूरदर्शन के माध्यम से इस योजना के बारे में अधिक से अधिक लोगों को जागरूक करें।
राजू जी, सबसे पहले तो मैं आपको और आपके सभी नौजवानों को बधाई देता हूं। जब मैं आपकी बातें सुन रहा था तो ये सिर्फ मुझे ही प्रभावित करती थी ऐसा नहीं, मुझे ही प्रेरित करती थी ऐसा नहीं, लेकिन ये बातें आज दूरदर्शन के माध्यम से, टीवी के माध्यम से देश के जितने युवा सुन रहे हैं उन सबको आप प्रेरित कर रहे हैं, प्रेरणा दे रहे हैं। क्योंकि आपने कोरोना के संकट में अपने पिताजी को खोया, लेकिन उसमें से आपने समाज के लिए कुछ करने का संकल्प लिया और आपने धीरे धीरे दो सौ ढाई सौ साथी बना लिए। मैं आपके इस रचनात्मक काम के लिए, और लोग जो कहते हैं ना कभी कभी कि हमारे देश के नौजवान तो बस हुड़दंगबाजी करते रहते हैं, आपने सिद्ध कर दिया है कि ऐसा नहीं है। हमारे देश के नौजवान अगर उनको सही रास्ता दिखाया जाए, सही काम उनके पास हो, तो अपना जीवन खपा देते हैं, और ये आपने करके दिखाया है।
प्रधानमंत्री ने कहा कि जन औषधि योजना गरीब और मध्यम वर्गीय परिवारों की बहुत बड़ी साथी बनकर उभरी है। ये योजना सेवा और रोजगार दोनों का माध्यम बन रही है।
ये योजना गरीब और विशेष करके मध्यम वर्गीय परिवारों की बहुत बड़ी साथी बन रही है। ये योजना सेवा और रोजगार दोनों का माध्यम बन रही है। जन औषधि केंद्रों में सस्ती दवाई के साथ साथ युवाओं को आय के साधन भी मिल रहे हैं। विशेष रूप से हमारी बहनों को, हमारी बेटियों को जब सिर्फ ढाई रुपये में सैनिटरी पैड्स उपलब्ध कराए जाते हैं तो इससे उनके स्वास्थ्य, उस पर एक सकारात्मक असर पड़ता है।
प्रधानमंत्री ने कहा कि इस योजना से पहाड़ी क्षेत्रों में, नॉर्थ ईस्ट में, जनजातीय क्षेत्रों में रहने वाले देशवासियों तक सस्ती दवा देने में मदद मिल रही है। शिलोंग में सात हजार पांच सौवें केंद्र के लोकार्पण से साफ है कि पूर्वोत्तर में जनौषधि केंद्रों का कितना विस्तार हो रहा है। प्रधानमंत्री ने कहा कि सरकार की जल्द से जल्द दस हजार का लक्ष्य पूरा करने की कोशिश है।
साथियों, जन औषधि योजना को देश के कोने कोने में चलाए चलाने वाले और इसके कुछ लाभार्थियों से आज मुझे बातचीत करने का अवसर मिला और जो चर्चा हुई है उसमें स्पष्ट है कि ये योजना गरीब और विशेष करके मध्यम वर्गीय परिवारों की बहुत बड़ी साथी बन रही है। ये योजना सेवा और रोजगार दोनों का माध्यम बन रही है। जन औषधि केंद्रों में सस्ती दवाई के साथ साथ युवाओं को आय के साधन भी मिल रहे हैं।
पीएम मोदी ने कहा कि आज के समय में मोटे अनाजों को न सिर्फ प्रोत्साहित किया जा रहा है, बल्कि अब भारत की पहल पर संयुक्त राष्ट्र ने वर्ष दो हज़ार तेईस को इंटरनेशनल ईयर ऑफ मिलेट्स भी घोषित किया है। मिलेट्स पर फोकस से देश को पौष्टिक अन्न भी मिलेगा और देश के किसानों की आय भी बढ़ेगी।
आज मोटे अनाजों को ना सिर्फ प्रोत्साहित किया जा रहा है, बल्कि अब भारत की पहल पर संयुक्त राष्ट्र यूनाइटेड नेशंस ने, यू एन ने वर्ष दो हज़ार तेईस को इंटरनेशनल ईयर ऑफ मिलेट्स की भी घोषित किया है। ये मोटा अनाज मिलेट्स पर फोकस से देश की पौष्टिक अन्न भी मिलेगा और हमारे किसानों की आय भी बढ़ेगी। और अब तो फाइव स्टार होटल में भी लोग ऑर्डर करते समय कहते हैं कि हमें वो मोटे अनाज की फलानी चीज खानी है। धीरे धीरे, क्योंकि सबको लगने लगा है कि एक मोटा अनाज शरीर के लिए बहुत उपयोगी है। और अब तो यू एन ने माना है, दुनिया ने माना है, दो हज़ार तेईस में पूरी दुनिया एक वर्ष के रूप में उसको मनाने वाली है। और इसका सबसे बड़ा लाभ हमारे छोटे किसानों को होने वाला है।
प्रधानमंत्री ने कहा कि आजादी के पचहत्तर साल पूरा होने पर यह लक्ष्य होना चाहिए कि देश भर में जन औषधि केंद्रों का विस्तार हो सके।
राज्य सरकारों से, विभाग के लोगों से एक आग्रह करूंगा, आजादी के पचहत्तर साल हमारे सामने महत्वपूर्ण अवसर है। क्या हम ये तय कर सकते हैं कि देश के कम से कम पचहत्तर जिले ऐसे होंगे जहां पर पचहत्तर से ज्यादा जन औषधि केंद्र होंगे और वे आने वाले कुछ ही समय में हम कर देंगे। आप देखिए कितना बड़ा फैलाव बढ़ता जाएगा। उसी प्रकार से उसका लाभ लेने वालों की संख्या का भी लक्ष्य तय करना चाहिए। अब एक भी जन औषधि केंद्र ऐसा न हो कि जिसमें आज जितने लोग आते हैं उसकी संख्या दो गुनी तीन गुनी न हो। इन दो चीजों को लेकर के हमने काम करना चाहिए। ये काम जितना जल्दी होगा देश के गरीबों को उतना ही लाभ होगा।
ट्यूलिप के दीवानों के लिए कश्मीर से अच्छी खबर आई है। बहुत जल्द ट्यूलिप गार्डन खुल रहा है। अधिकारियों के अनुसार सब कुछ ठीक रहा तो इस बार पच्चीस मार्च से पर्यटकों के लिए कश्मीर का ट्यूलिप गार्डन खोल दिया जाएगा। इस साल प्रशासन इसके उद्घाटन के लिए एक भव्य समारोह भी आयोजित करने का प्लान बना चुका है। इस ट्यूलिप गार्डन में पंद्रह लाख ट्यूलिप और अन्य फूल खिलेंगे और पर्यटकों को यहां लुभाने के हर एक प्रयास प्रशासन की तरफ से किए जा रहे हैं। फिलहाल इस ट्यूलिप गार्डन में तैयारियां तेजी से हो रही हैं। इसको लेकर यहां के लोग भी काफी उत्साहित हैं।
काफ़ी डिमांड में है, काफ़ी लोग इंक्वायर कर रहे हैं regarding opening of this tulip garden. और हम चाहते हैं कि जो पिछले साल हमारे जो हम लोग हैं वो कहीं जा नहीं पाए, पूरा साल उनका लॉकडाउन में चला गया, वो जो लेजर टाइम था कहीं जाने का वो नहीं हो पाया। हम चाहते हैं कि इस साल उनका जो स्टार्ट हो जाए वो हमारे ट्यूलिप शो से ही ये साल जो है स्टार्ट हो जाए।
इस साल हमने काफ़ी कोशिश की है कि इस साल शो हो, बहुत ही खूबसूरत दिखे, सब सालों से अच्छा गार्डन इस साल दिखे। उम्मीद है इस साल काफ़ी टूरिस्ट आए, वो खुश हो के यहाँ से जाए और वो कहे कि हमने कुछ देखा कश्मीर में, बहुत ही अच्छी जगह है।
इस टाइम तो सारे बहुत सारे लोगों का काम भी चलता है ट्यूलिप गार्डन के। अब ट्यूलिप गार्डन खुलने वाला है तो वो इंशाल्लाह मार्च के आखिरी हफ्ते में खुलेगा। तो इस वक्त काम तो बहुत ज़ोरों से चल रहा है यहाँ, तो इसी तैयारी हो रही है कि इस साल लोग आ जाए और इस ट्यूलिप गार्डन का लुत्फ़ उठाए। और।
खरीफ विपणन सीजन में एम एस पी पर खरीदी जारी है। आइए देखते हैं इस खरीदी को आंकड़ों के जरिए। धान की खरीद में पिछले वर्ष की खरीद के मुकाबले चौदह दशमलव पांच दो फीसदी की वृद्धि हुई है। मौजूदा खरीफ विपणन सत्र में अब तक छह सौ सत्तर दशमलव चार चार लाख मीट्रिक टन से अधिक धान खरीदा गया। इसके अलावा मौजूदा खरीफ विपणन सत्र के दौरान धान की रिकॉर्ड खरीद की गई। सरकार ने पंजाब से दो हज़ार दो दो सौ दो दशमलव आठ दो लाख मीट्रिक टन धान की खरीद की है, जो कुल खरीद का तीस दशमलव दो पांच फीसद है। वर्तमान में जारी खरीफ विपणन सत्र में लगभग सत्तानवे लाख सत्तर हजार किसान लाभान्वित हुए हैं। सरकार ने तीन लाख दस हजार दो सौ पैंसठ मीट्रिक टन दलहन और तिलहन खरीदा। मौजूदा खरीफ विपणन सत्र के दौरान दालों और तिलहनों की खरीद से एक लाख सड़सठ हजार सात नौ सौ चौंसठ किसानों को लाभ हुआ है। रबी फसल दो हज़ार बीस इक्कीस के तहत आंध्र प्रदेश में एम एस पी पर सैंतीस दशमलव आठ पांच मीट्रिक टन चने की खरीद की गई। न्यूनतम समर्थन मूल्य पर बीज कपास की सुचारू खरीद से अट्ठारह लाख सत्तानवे हजार किसान लाभान्वित हुए हैं। किसानों से एम एस पी पर छब्बीस हजार सात सौ सोलह दशमलव तीन एक करोड़ रुपए मूल्य की इक्यानवे लाख अस्सी हजार चार सौ बारह कपास की गांठें खरीदी गईं। पांच हजार नवासी मीट्रिक टन खोपरा की खरीद कर्नाटक और तमिलनाडु राज्यों से की गई। इस दौरान तीन हजार नौ सौ इकसठ किसानों को न्यूनतम समर्थन मूल्य पर बावन करोड़ चालीस लाख रुपए की अदायगी की गई।
प्राकृतिक खेती भारत की प्राचीन कृषि पद्धति है। इसे अपनाकर वास्तविक अर्थों में किसान को खुशहाल और आमजन को स्वस्थ बनाया जा सकता है। प्राकृतिक खेती से कम लागत में फसल का अधिक मूल्य प्राप्त होता है। बुलंदशहर के बिहटा गांव के पद्मश्री सम्मान से सम्मानित किसान भारत भूषण त्यागी ने औषधीय और जैविक खेती के साथ तालाबों का निर्माण कर कृषि को मुनाफे का जरिया बना दिया है।
भारत भूषण त्यागी बुलंदशहर के बिहटा गांव के निवासी हैं, जो बीते चालीस सालों से खेती किसानी में अपनी किस्मत आजमा रहे हैं। गन्ना, लेमन ग्रास, सहजन, हल्दी एक ही फसल के साथ उगाए गए हैं। दूसरी तरफ शेड में तुलसी, पीला वांसा, चंदन, हींग, भृगुराज जैसे अनेकों जैविक औषधि पौधे हैं। ये औषधीय पौधे कई बीमारियों में रामबाण की तरह आजमाए जाते हैं। सबसे खास है कि इन खेतों में ना किसी कीटनाशक का इस्तेमाल है, ना किसी तरह की रासायनिक खाद का।
एक खेत में कितनी फसलें लगाई जा सकें ये हमको सोचना है। आप जहाँ मैं खड़ा हूँ यहाँ पर हम गन्ना लगाएंगे और गन्ने के साथ साथ में यहाँ पर प्याज और गन्ने के बराबर में हल्दी। तो जहाँ पर गन्ना लगाएंगे वहाँ पर भी तीन से चार फसल, जहाँ पर गेहूँ है खड़ा है यहाँ के बाद में हल्दी लगाएंगे, हल्दी लगने के साथ साथ उसके साथ में मूंग, उड़द या कोई भी दलहनी फसल।
साल दो हज़ार उन्नीस में पद्मश्री से सम्मानित भारत भूषण त्यागी खेतों में खरपतवार नष्ट करने वाले जहर के बारे में कहते हैं कि इस जहर ने मिट्टी के जीव और कीड़े खत्म कर दिए हैं। इसके अलावा रासायनिक उर्वरकों ने मिट्टी के जैव पदार्थों और सूक्ष्म जीव जंतुओं को नुकसान पहुंचाया है, जबकि खरपतवार मिट्टी को उर्वरक बनाने और जैव बिरादरी में संतुलन स्थापित करने में मददगार साबित होते हैं।
रासायनिक खेती में ये सिफारिश की गई थी कि सारे खरपतवारों को ख़त्म करना है और जो खरपतवार यदि कहीं इकट्ठे हो गए तो उनको जलाना है, नष्ट करना है। ये सिफारिश ही गलत थी। जब हम जैविक खेती में देखते हैं तो जो भी बायोमास उत्पन्न होता है, बायोमास ही खेत का भोजन है, तो अलग से खाद की ज़रूरत नहीं है, बल्कि जो भी बायोमास खेत में पैदा होता है उसको यदि खेत पचाता है तो ज़मीन में जीवांश कार्बन तो बढ़ता ही बढ़ता है, साथ साथ में जीवाणु तंत्र भी सक्रिय होता है और तेज़ी से बढ़ता है।
एक एकड़ में अगर हम नेपियर और कुछ कॉम्बिनेशन ऑफ ग्रास लगाते हैं तो उसमें दस गोवंश का घास उपयुक्त होता है और एक गोवंश के गोबर से माना जाता है कि एक एकड़ के लिए उर्वरक उपयुक्त है। अगर टिश्यू कल्चर की बात करें तो दस एकड़, अदरवाइज एक एकड़। तो एक गोवंश से अगर हम एक एकड़ में जैविक कृषि करें तो चार लाख की आमदनी होगी। और सिर्फ हम प्रत्येक दस एकड़ पे एक एकड़ अगर हम घास के लिए रिजर्व रखें तो ग्यारह एकड़ में दस गोवंश से हमारा पर एकड़ चार लाख रुपए की आमदनी होगी, तो सालाना चालीस लाख हो गया। ये सस्टेनेबल भी है, खाद की भी जो रासायनिक खाद हैं उसका भी उपयोग नहीं होगा।
खेती और वानिकी में जैव विविधता को स्थापित करने के लिए त्यागी ने अपने खेत में दो बीघे का तालाब भी बनाया है। ये तालाब आसपास के इलाके में पल रहे जलीय जीवों के लिए आश्रय स्थल बनेंगे। साथ ही भूगर्भ जल में भी इजाफा होगा।
दो बीघे का तालाब है, आपको एक लाख रुपए इसमें मिलना ही मिलना है। और इसके साथ साथ आपने प्रकृति के साथ एक बड़ा उपकार का काम ये किया कि जो छोटी छोटी चिड़ियाँ हैं उनका आश्रय बनेगा, वहीं पर मेंढक पैदा होंगे, वहीं पर ही आ, जो कल्चर जिसको बोलते हैं, जिसमें नाना प्रकार के जीव जंतु, कीड़े मकोड़े सभी रहते हैं मिलकर, और वो खेत के साथ घूमते हैं।
वृक्षारोपण बड़े पैमाने पर किया गया है। चूँकि पेड़ की जो जड़ है वो कहीं न कहीं जो हमारा भूजल जो गर्भ है उसको रिचार्ज करती है, ग्राउंड वाटर रिसोर्सेज को। इसके अलावे हम लोगों ने जितने भी अवैध कब्जा से सरकारी ज़मीन को मुक्त करते हैं, उसमें हमारी कोशिश रहती है कि ज़्यादातर में चारों बगल ट्रेंच खोद दें।
त्यागी ने खेती किसानी के साथ वृक्षारोपण की ऐसी पद्धति अपनाई जिसमें खेती मुनाफे का सौदा बन गई। साथ ही प्रकृति, जैविक खेती और जल के साथ ऐसा संबंध स्थापित किया कि खेती के साथ वानिकी भी चहचहा उठी।
जैव विविधता, प्रकृति के साथ संतुलन, खेतों में जैविक खाद का इस्तेमाल और उसके साथ जल संरक्षण के साथ कैसे खेती को मुनाफे का साधन बनाया जा सकता है, इसकी जीता जागता मिसाल बीटा गांव के भारत भूषण त्यागी हैं, जिन्होंने अपने चालीस साल के लंबे अनुभव में खेती को मुनाफे का जरिया बनाया है। कैमरामैन शुभम के साथ धीरज कुमार, D D news, Bulandshahr.
भारतीय मौसम विज्ञान विभाग द्वारा मौसम का पूर्वानुमान। पश्चिमी विक्षोभ से छह से आठ मार्च के दौरान पूरे क्षेत्र में दूर दूर तक अच्छी बारिश होने और बर्फबारी होने की संभावना है। जम्मू कश्मीर, हिमाचल प्रदेश, उत्तराखंड में बिजली कड़कने और बर्फबारी के साथ साथ कहीं कहीं पर भारी बारिश होने की भी संभावना है। भारतीय मौसम विज्ञान विभाग द्वारा मौसम का पूर्वान पूर्वानुमान जारी किया गया है। उत्तर हरियाणा, चंडीगढ़ और इससे सटे पश्चिमी उत्तर प्रदेश में अलग अलग स्थानों पर हल्की बारिश या बूंदाबांदी होने की संभावना है। लगातार दो पश्चिमी विक्षोभों से नौ से पंद्रह मार्च तक डब्ल्यू एच आर के प्रभावित होने की संभावना है। इस क्षेत्र में छिटपुट से लेकर दूर दूर तक अच्छी बारिश होने या बर्फबारी की भी संभावना है। पहले सप्ताह के दौरान पूर्वोत्तर राज्यों में कुल मिलाकर दूर दूर तक अच्छी बारिश होने और कहीं कहीं पर गरज के साथ बिजली चमकने की भी संभावना है। पहले सप्ताह के दौरान डब्ल्यू एच आर और पूर्वोत्तर राज्यों में कुल मिलाकर वर्षा की गतिविधि सामान्य से अधिक रहने की भी उम्मीद है। ग्यारह तेरह मार्च दो हज़ार इक्कीस के दौरान पूर्वी उत्तर प्रदेश, बिहार, पूर्वी मध्य प्रदेश, छत्तीसगढ़, झारखंड और ओडिशा में हल्की बारिश होने की संभावना है। देश के शेष हिस्सों में सामान्य से कम या सामान्य बारिश भी हो सकती है।
तीसरे सप्ताह में जम्मू और कश्मीर सहित भारत के अधिकांश हिस्सों और उत्तरी भारत के आसपास के हिस्सों में सामान्य से कम बारिश होने की संभावना। भारत और पूर्वोत्तर राज्यों में सामान्य से लेकर सामान्य से अधिक बारिश होने की भी संभावना है। चौथे सप्ताह में जम्मू कश्मीर, पंजाब, हरियाणा, राजस्थान, पूर्वोत्तर महाराष्ट्र और भारत के दक्षिणी हिस्सों में सामान्य से अधिक बारिश होने की उम्मीद। देश के शेष हिस्सों में सामान्य से कम या सामान्य बारिश होने की भी संभावना। और इस बदल रहे मौसम में किसान अपनी फसलों का विशेष ध्यान रखें। देश भर में जलवायु अनुकूल फसलों की देखरेख के लिए किसानों को सावधानी का पालन करना जरूरी है। किसान ऐसे में क्या क्या करें, देखते हैं इस खास रिपोर्ट में।
गर्मियों का मौसम आने वाला है, जिसको देखते हुए किसानों को सलाह है कि वो ग्रीष्मकालीन सब्जियों की बुआई समय पर कर लें ताकि अच्छा लाभ उठाया जा सके। उत्तर प्रदेश की बात करें तो पूर्वी उत्तर प्रदेश में अगेती तैयार सरसों की कटाई करें। पूर्वी उत्तर प्रदेश के किसान टमाटर, बैंगन, गोभी और ब्रोकली जैसी सब्जियों में हल्की सिंचाई का काम करें। पश्चिमी उत्तर प्रदेश में गर्मियों के मौसम में किसान सब्जियों की बुआई कर सकते हैं। यहाँ के किसान इन दिनों मक्का की बुआई कर सकते हैं। पश्चिमी उत्तर प्रदेश में किसान कद्दू, लौकी, खीरा, करेला और भिंडी जैसी कद्दू वर्गीय सब्जियों की बुआई भी करते रहें। इन दिनों गर्मियों के मौसम के लिए टमाटर की रोपाई भी कर लें। वहीं बिहार के किसान भिंडी, कद्दू, लौकी, खीरा, तोरी, करेले जैसी सब्जियों की बुआई के लिए खेत तैयार करना जारी रखें। बिहार के उत्तर पश्चिमी पठार इलाके में भिंडी की बुआई का काम करें। वहीं झारखंड के पश्चिमी पठार इलाके में मूंग की बुआई का काम करें। झारखंड के दक्षिणी पूर्वी पठार क्षेत्र के किसान उन्नत किस्म की ग्रीष्मकालीन धान की बुआई करें। इन दिनों किसान गेहूं की फसल में हल्की सिंचाई करें। सरसों की फसल में भी जरूरत के हिसाब से सिंचाई करें। इतना ही नहीं, झारखंड के किसान भी इन दिनों गर्मियों के मौसम की सब्जियों और कद्दू वर्गीय सब्जियों की बुआई के लिए खेत तैयार करने का काम करें।
टमाटर के लिए जीवांश वाली बलुई दोमट और दोमट मिट्टी इसके लिए ज्यादा उपयुक्त होती है। एक हेक्टेयर बुआई के लिए सामान्य किस्म का चार सौ से पाँच सौ ग्राम बीज चाहिए, जबकि संकर किस्म का डेढ़ सौ से दो सौ ग्राम बीज ही पर्याप्त होगा। जिन किसानों की पौध तैयार हो गई है वो अब इसकी रुपाई कर ले। रुपाई के लिए खेत को अच्छी तरह जोतकर मिट्टी को भुरभुरा बना ले और क्यारियां तैयार कर ले। हर क्यारी शून्य दशमलव सात पाँच मीटर चौड़ी और जरूरत के हिसाब से पाँच से दस मीटर लंबी हो सकती है।
ध्यान रहे कि सीमित बढ़वार वाली फसल के लिए कतार से कतार के बीच की दूरी साठ सेंटीमीटर और पौध से पौध की दूरी पैंतालीस सेंटीमीटर होनी चाहिए, जबकि असीमित बढ़वार वाली फसलों में कतार से कतार की दूरी पचहत्तर सेंटीमीटर और पौध से पौध के बीच की दूरी पचास सेंटीमीटर होनी चाहिए। रुपाई दोपहर बाद करना ज्यादा बेहतर रहेगा। रुपाई के तुरंत बाद जरूरत हो तो हल्की सिंचाई कर दे। बाद में जब भी आवश्यक हो तो पानी देते रहे। खरपतवार नियंत्रण के लिए समय समय पर निराई गुड़ाई करते रहे। टमाटर में कई तरह की बीमारियां भी लग सकती है। झुलसा रोग में पुरानी पत्तियां पीली हो जाती है। टमाटर की फसल में विषाणु से फैलने वाला मौजिक रोग भी खतरनाक है। इसमें पत्तियां सिकुड़ जाती हैं और पौधों की बढ़वार रुक जाती है। रोकथाम के लिए सिकुड़ी पत्तियों को उखाड़ कर जला दे। टमाटर में पत्ती, तना और फल भेदक कीट लगते हैं। इससे ग्रसित पत्तियां गिर जाती हैं। रोकथाम के लिए विशेषज्ञों की सलाह पर उचित दवाओं का छिड़काव करें।
और प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी के आह्वान के बाद जल शक्ति मंत्रालय ने अगले दस सौ दिनों के लिए रूपरेखा तैयार की है, जिसमें प्रमुख है पुराने जल स्रोतों को जिंदा करना, साथ ही गांव से लेकर शहर तक वर्षा के पानी को बचाने के लिए अभियान चलाना भी इसमें शामिल है। देखते हैं इस रिपोर्ट में।
जल शक्ति मंत्रालय ने जल शक्ति अभियान कैच the rain शुरू किया है। अभियान का मूल मंत्र है catch the rain, where it falls, when it falls. एक अप्रैल से तीस जून तक चलने वाले सौ दिनों के अभियान के लिए मंत्रालय ने वर्षा और प्राकृतिक जल की हर एक बूंद के बेहतर इस्तेमाल, संरक्षण और नवाचार को धरातल पर उतारने के लिए योजना तैयार की है। योजना को फलीभूत करने के लिए सात मंत्रालयों का सहयोग भी मिल रहा है।
सौ दिन में आइडेंटिफिकेशन हो जाए, काम की तैयारी हो जाए, पोखरों की सफाई हो जाए और उसके साथ साथ छोटी नदियों के लिए अगर कैचमेंट ट्रीटमेंट के लिए वृक्षारोपण करना पड़े बारिश के टाइम पे, तो उसके लिए नर्सरीज भी तैयार हो जाए ताकि काफ़ी संख्या में हमारे पास पौध हो उस वक्त काम करने के लिए।
जल चेतना से जन चेतना नाम से दूसरे संस्करण की शुरुआत हुई है। इस चरण में देश के सभी सात सौ चौंतीस जिले, सात हजार एक सौ पिचानवे ब्लॉक, दो लाख पचपन हजार पंचायत, छह लाख चौसठ हजार गांव को शामिल किया गया है। जनचेतना के लिए सभी जिले के जिलाधिकारियों को बताया गया है कि पुराने तालाब, जल के पुराने स्रोत, नदियों के पुराने स्रोत और गांव से लेकर शहर तक वर्षा जल के हर एक बूंद को बचाएं। साथ ही पुराने जल स्रोतों की सूची तैयार करें।
जितने सारे जोड़ है, जो वाटर बॉडीज़ है, उनकी मैपिंग, उनको आ, उनको हम लोग इंश्योर करें कि वो रेवेन्यू रिकॉर्ड्स में दर्ज हो, ताकि वो धीरे धीरे इंक्रोच होके गायब ना हो जाए। आ, ये हो और उसके बाद उनका जो जीर्णोद्धार हो, डीसिल्टिंग हो, उनके जो इनलेट्स हैं उनकी सफाई हो, उसमें अगर गंदा पानी आ रहा है उसको रोका जाए, तो उसका एक बड़ा मुहिम हम ज़िले के कलेक्टर से, पंचायत के पंचायत के प्रधानों के साथ, सारे पंचायत मेंबर्स के साथ, पूरे कम्युनिटीज़ के साथ ये हम करना चाहते हैं।
मंत्रालय की कोशिश है कि बरसात शुरू होने से पहले यानी मानसून के दस्तक से पहले पानी की बूंद सहेजने के लिए अभियान चले और इस अभियान में जन जन भागीदार बने। खासकर मानसून सीजन में वर्षा का जो जल जाया हो जाता है उसे बचाया जाए।
देश में आंकड़े हैं कि हमारे देश में जितनी वर्षा होती है उस वर्षा का हम दस फीसद भी सहेज नहीं पाते हैं। वर्षा जल को सहेजने के लिए अगले सौ दिनों के भीतर जल शक्ति मंत्रालय ने एक प्लान तैयार किया है और इस प्लान में ये कहा गया है कि जो जल के जो पुराने स्रोत हैं उनको जिंदा किया जाए, उनका जीर्णोद्धार किया जाए ताकि वर्षा जल को संरक्षित किया जा सके। कैमरामैन जयशंकर के साथ धीरज कुमार, D D news, Delhi.
और पानी की एक एक बूंद को सहेजने के लिए जल शक्ति मंत्रालय की एक खास मुहिम शुरू हो गई है, क्योंकि जल है तो जीवन है। और इसी के साथ Kisan Samachar के आज के अंक में फिलहाल इतना ही। हमारी पूरी टीम को दीजिए अनुमति। नमस्कार।